दोस्तों आपका स्वागत है एक बार फिर से हमारे YouTube channel the honest में। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम जानेंगे कुपवाड़ा की 10 सबसे खूबसूरत टूरिस्ट अट्रैक्शन के बारे में। तो दोस्तों वीडियो काफी इंटरेस्टिंग होने वाली है, वीडियो के अंत तक जरूर बनेगा और वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा क्योंकि लास्ट वाली टूरिस्ट अट्रैक्शन काफी यूनिक और काफी खूबसूरत है। तो चलिए वीडियो को जल्दी ही शुरू करते हैं। तो नंबर वन पर है Seemab Valley. दोस्तों ये जगह कुपवाड़ा से चार किलोमीटर की दूरी पर स्थित है। ये जगह हरे भरे जंगलों से घिरी हुई है और दोस्तों ये जगह पिकनिक मनाने के लिए बहुत ही अच्छी मानी जाती है। यहाँ पर आप कई एडवेंचरस एक्टिविटीज़ भी कर सकते हो जैसे कि रॉक क्लाइंबिंग और ट्रैकिंग। यहाँ का वातावरण भी काफ़ी शांत और ठंडा रहता है। नंबर दो पर है Bangus Valley. दोस्तों एक अनएक्सप्लोर्ड प्लेस है कश्मीर की जो कि आजकल टूरिस्ट में काफ़ी पॉपुलर होती जा रही है। ये जगह Kupwara District के नॉर्थर्न पार्ट में है। ये जगह हज़ार फीट की ऊंचाई पर स्थित है। यहाँ हर जगह हरे भरे पेड़ लगे हुए हैं और ये जगह पूरे हरे भरे पेड़ों से घिरी हुई है। यहाँ पर बड़े बड़े घास के मैदान भी हैं जो कि इस जगह को काफ़ी खूबसूरत बना देते हैं। यहाँ पर लोग रिलैक्स होने के लिए आते हैं। नंबर तीन पर है साधना पास पॉइंट व्यू। दोस्तों ये एक माउंटेन पास है जो कि हिमालय में लोकेटेड है। ये पास करनाह तहसील को Kupwara District से जोड़ता है। ये पास लगभग 3000 फीट की ऊंचाई पर है जहां से आप ऊंचे ऊंचे बर्फ के पहाड़ देख सकते हो। ये एक काफ़ी एडवेंचर प्लेस है जो कि काफ़ी अच्छी लगती है। यहाँ से बहुत ही अच्छा व्यू दिखता है जिस वजह से यहाँ पर बहुत से टूरिस्ट यहाँ पर आते रहते हैं। नंबर चार पर है Lolab Valley. दोस्तों लोलाब को land of love and beauty भी कहा जाता है। ये जगह अपनी नेचुरल ब्यूटी के लिए जानी जाती है। यहाँ की नदियाँ और यहाँ के ऊंचे ऊंचे पहाड़ इस जगह को बहुत ही ज़्यादा आकर्षक बना देते हैं। ये जगह टॉप कैंपिंग साइट्स में से एक है। यहाँ का टूरिज्म थोड़ा कम है क्योंकि इस जगह को गवर्नमेंट ने थोड़ा नज़रअंदाज किया हुआ है जिस वजह से यहाँ पर इतनी डेवलपमेंट नहीं है और दोस्तों तभी से ये एक अनएक्सप्लोर्ड टूरिस्ट अट्रैक्शन में आती है। लेकिन दोस्तों अब धीरे धीरे इस जगह टूरिज्म काफ़ी बढ़ने लगा है क्योंकि ये जगह काफ़ी खूबसूरत है जो कि यहाँ आए हुए टूरिस्टों को काफ़ी पसंद आती है। नंबर पाँच Kalaroos Caves. दोस्तों एक secret and mysterious tourist attraction है जो कि कुपवाड़ा के कालारूस गांव में है। दोस्तों यहाँ पर पूरी सात केव्स हैं जिनके बारे में कहा जाता है कि ये केव्स कश्मीर से रशिया की तरफ जाती हैं। हालांकि ये बात कितनी सच है या कितनी झूठ ये अभी तक कोई नहीं जानता, लेकिन फिर भी ये एक यूनिक टूरिस्ट अट्रैक्शन है जहाँ पर हर कोई टूरिस्ट आना पसंद करता है। नंबर छः पर है Nagri Wari Eco Park. दोस्तों ये एक इन्वायरमेंटल पार्क है जो कि J and K forest development वाले ने बनवाया था। ये पार्क यहाँ के नेचर को बूस्ट करने के लिए बनवाया गया था। यहाँ पर बहुत से टूरिस्ट आते हैं जिन्हें हरियाली और फूलों से प्यार होता है। यहाँ पर बहुत से लोग अपना टाइम स्पेंड भी करने आते हैं। यहाँ का नज़ारा चारों ओर का बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है। इस पार्क में बहुत से फूलों की स्पीशीज़ और बहुत से मेडिसिनल प्लांट भी लगाए गए हैं। नंबर सात पर है चंदीगाम। दोस्तों चंडीगाम एक बहुत ही खूबसूरत विलेज है जो कि Kupwara District में है। ये गांव अपनी नेचुरल ब्यूटी के लिए जाना जाता है। ये एक बहुत ही खूबसूरत जगह है जिसके चारों ओर ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं जो कि फॉग से ढके रहते हैं। यहाँ पर बहुत ही खूबसूरत घास के मैदान भी हैं जो कि यहाँ आए हुए टूरिस्टों को काफ़ी पसंद आते हैं। और दोस्तों ये जगह नेचर लवर्स के लिए बनी हुई है जो कि नेचर लवर को बहुत ही ज़्यादा पसंद आती है।
ये जगह एक बहुत ही अच्छा टूरिस्ट स्पॉट है। दोस्तों यहाँ पर छोटे छोटे हट भी बने हुए हैं जो कि यहाँ आए हुए टूरिस्टों को काफ़ी अट्रैक्ट करते हैं। और दोस्तों यहाँ पर आप काफ़ी एडवेंचरस एक्टिविटीज़ भी कर सकते हो, जैसे कि ट्रैकिंग, माउंटेन बाइकिंग और कैंपिंग भी आप यहाँ पर कर सकते हो। नंबर आठ पर है हजरत जटी शाह वाली जियारत। दोस्तों हजरत जटी शाह एक जाने माने सूफी पीर थे जो कि इसी जगह पर मेडिटेशन करते करते रहस्यमयी तरीके से मर गए थे। दोस्तों उन्हीं के नाम से यहाँ पर एक जियारत बनाई गई। ये जियारत मुस्लिम्स में काफ़ी पॉपुलर है। यहाँ पर उनकी कब्र भी है जिसे देखने बहुत से टूरिस्ट यहाँ पर आते हैं। दोस्तों यहाँ पर हज़रत जटी शाह द्वारा लगवाया गया एक तूत का पेड़ भी है जिसे देखने यहाँ पर बहुत से टूरिस्ट आते हैं। और दोस्तों यहाँ पर बहुत से मुस्लिम दुआ करने भी आते हैं। नंबर नौ, Karnah Village. दोस्तों Karnah Village Kupwara District का एक छोटा सा गांव है। ये गांव अपनी नेचुरल ब्यूटी के लिए काफ़ी मशहूर है। यहाँ के ऊंचे ऊंचे पहाड़ और यहाँ का साफ नदियों का पानी इस जगह को अलग ही फील देता है। ये एक शांत इलाका है जो कि नेचर लवर को काफ़ी पसंद आता है। यहाँ पर बहुत से लोग छुट्टियाँ बिताने के लिए आते हैं और दोस्तों यहाँ पर आने का सबसे अच्छा समय गर्मियों का होता है। नंबर दस पर है Keran Village. दोस्तों एक तरह का गांव है जो कि नीलम वैली के कृष्णगंगा रिवर के किनारे बसा एक गांव है। दोस्तों यहाँ पर कृष्णगंगा रिवर के उस पर पाकिस्तान भी आप देख सकते हो। कृष्णगंगा रिवर एक तरह का एलओसी है जिसके एक पार आप पाकिस्तान को और दूसरे पार आप हिंदुस्तान को देख सकते हो। और दोस्तों ये जगह काफ़ी अच्छी है और नेचर लवर को भी ये जगह काफ़ी पसंद आती है। ये जगह इतनी डेवलप नहीं है जिस वजह से ये काफ़ी नेचुरल जगह हैं। तो दोस्तों ये थी कुपवाड़ा की 10 सबसे खूबसूरत टूरिस्ट अट्रैक्शन। तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको हमारी वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इसे लाइक करें और साथ साथ ऐसी ही वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करें। और दोस्तों बहुत ही जल्द मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।